पहले तो ना आप इसकी आवाज़ सुन लीजिए। है ना मस्त क्रिस्पी आटे से बना ये नाश्ता बच्चों को बहुत पसंद आएगा। घर में छोटा मोटा गेट टुगेदर हो, किटी पार्टी करनी हो तो इस नाश्ता को आप पहले से बना के रख सकते हैं, बस गर्मा गर्म हरी चटनी या सॉस के साथ। जब मेहमान आए, फ्राई कीजिए, प्रेजेंट कीजिए। इसके लिए एक कप उबले आलू लिया है, एक छोटा प्याज महीन काट के डाला है 50 ग्राम पनीर कद्दूकस किया है, एक table spoon ginger garlic paste डाला है, वन टीस्पून पाव भाजी मसाला, वन टीस्पून चाट मसाला, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग डालें। और उसके बाद वन टीस्पून ही कसूरी मेथी, जिसे मैंने तवे पे रोस्ट कर लिया था वो डाला है। वन टीस्पून लाल मिर्च डाल रही हूँ और वन टीस्पून ही कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर डाला है। कोई भी मसाला आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए, हाथों से मिलाएँगे तो अच्छे से सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाएँगे। इसके बाद इसको साइड रखेंगे और हमें चाहिए होगा चीज़ क्यूब, जो अमूल वाला आता है ना वो। इस तरीके से आप पतले पतले स्लाइसेस में काट लीजिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से एक चीज़ में कम से कम चार स्लाइसेस तो निकल जाएँगे। अब एक बोल में दो चम्मच मैदा लेंगे, one teaspoon mixed up, one teaspoon chilli flakes, one teaspoon ही मैंने धनिया लिया है हरी वाली, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग लेकर के थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक बिल्कुल पतला बैटर तैयार कर ले। आप मुझे कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर बताइएगा, ताकि ऊपर स्क्रीन में जैसे मैंने थैंक यू बोला है ममता सिन्हा जो कि जयपुर से हैं, आपका भी धन्यवाद कर पाऊँ। ये देखिए इस तरीके से आपको घोल तैयार करना है। अब आपको सादा आटा लेना है, जिससे रोटी बनाते हैं ना वो। ये आटा है दो कप, पानी डाल के गूंथ लिया था, जैसे रोटी बनाते हैं ना वही नॉर्मल डो ही बनाना है। बस आपको लोइयाँ काट करके इस तरीके से बड़ा कर लीजिए। फिर उसके बाद किसी कटोरी ढक्कन से आप इस तरीके से गोल गोल कर लीजिए। गोल गोल बनाने का तात्पर्य यही है कि ये जल्दी बनेगा और एक सार बनेगा। आप चाहें तो जैसे पूड़ियाँ बनाते हैं ना वैसे भी बना सकते हैं। फिर एक टेबल स्पून भर के इसके अंदर स्टफिंग डालनी है। स्टफिंग रोटी के ऊपर फैलाने के बाद उस पर हरी चटनी या सॉस मनपसंद आप कोई भी डिप लगा सकते हैं और उसके ऊपर ये चीज़ रखना है। इसके बाद जैसे गुजिया को फ्लिप करते हैं ना इस तरीके से खींच करके रोटी को ले आइए, ध्यान रखिए फटे नहीं, हल्के हाथों से ही करें और दोनों फिंगर्स की हेल्प से इसको पिन कर दीजिए। इस तरीके से पिंच करते रहिए, इससे क्या होगा, स्टफिंग बाहर नहीं आएगी। बस ऐसे ही करके आपको सारा नाश्ता तैयार करनी है, करनी नहीं करना है। उसके बाद देखिए जैसे मैंने हरी चटनी लगाई थी ना, मेरे पास ये लहसुन की चटनी रखी हुई थी, इसका वीडियो भी मैंने कल डाला है, आप जाके देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगी। और ये फटाफट लहसुन की चटनी बिल्कुल अलग तरह से बनती है, मारवाड़ी स्टाइल, और इसे स्टोर करके आप महीनों भी रखोगे तो ख़राब नहीं होगा। अगर तीखा चटपटा पसंद करते हो ना तो लहसुन की चटनी इस्तेमाल करना। ये देखो नाश्ता सारा तैयार हो गया।
इसे स्टोर करना हो तो जिप लॉक बैग आता है ना, उसमें डाल करके फ्रीज़र में रखिएगा, महीनों ख़राब नहीं होगा। मैदे के घोल को एक बार चला लीजिएगा, नीचे बैठ जाता है। गुजिया को डालिएगा इस तरीके से और तुरंत ही आपको इसके बाद गरम तेल के अंदर डालना है। एक एक करके मैं ऐसे डालती जाऊंगी। ये एक अरेबिक रेसिपी से इंस्पायर है, इसे हाफ मून भी कहते हैं इस नाश्ता को। तो आप जब बनाएंगे ना तो आपको भी फील होगा, वाह वाह क्या विदेशी नाश्ता बना रहे हैं। और बच्चों को तो पता भी नहीं चलने वाला कि है हमने नॉर्मल गेहूं के आटे से बनाया है। बस एक बार में पूरा मत डालिए, हल्का सा नीचे पक जाने दीजिए, तभी फ्लिप कीजिएगा, तुरंत मत फ्लिप कीजिएगा। और जैसे मैं ऑयल ऊपर डाल रही हूँ इसी तरीके से आप डालिएगा। ये देखिए हल्का हल्का गोल्डन कलर आना शुरू हो गया है। इसको मीडियम आंच पे हमें पकाना है। अगर आप धीमी आंच पे पकाएंगे ना तो उससे क्या होगा, नाश्ता बहुत सारा तेल पिएगा। तेज आंच पे पकाएंगे तो ये ऊपर से जल जाएंगे, जो कि खाने में बिल्कुल टेस्टी नहीं लगेंगे। अब देखिए क्या कलर आ रहा है, आप देख रहे हैं ना। और पता है इसको आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। अगर आप इसे मीडियम आंच पे बनाएंगे ना तो ये जल्दी सौगी भी नहीं होता है। बस अच्छा सा बहुत प्यारा कलर आ चुका है। इसे एक टिश्यू पेपर पे निकाल लूँगी। क्यों मुंह में पानी आ रहा है ना? तो अगर चैनल पे नए हैं तो Nalini's Kitchen सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये बताइए ज़रा, मैं बहुत गुस्सा हो रही हूँ आप लोगों से, आप मेरा वीडियो लाइक ही नहीं करते हो। मैं आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती रहती हूँ, करती रहती हूँ और आप कमेंट्स भी नहीं करते हो। तो फटाफट लाइक कमेंट कर जाओ, क्योंकि इतना अच्छा रेसिपी सिर्फ आपके लिए बनाई है और मुझे यकीन है आप Nalini's Kitchen को आगे बढ़ने में ज़रूर योगदान देंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा नहीं भी लगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आने वाले दिनों में मैं बहुत सारी फेस्टिव, अ, स्पेशल रेसिपीज़ ला रही हूँ, मज़ा आ जाने वाला है। अब वीडियो का सबसे बेस्ट और फन पार्ट, जब आप चीज़ इस तरीके से पुल करते हैं ना तो बच्चे तो देख के बड़ा खुश हो जाते हैं। और खाने के बाद ना जब मैंने हरी चटनी के साथ खाई, वाह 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 वाह, लहसुन की चटनी के साथ तो फिर और मज़ा आ गया। तो एंजॉय करें, मस्त रहें।